अध्याय 26 देखा और अनदेखा। लूना को पता नहीं था कि हैरी का रीटा को दिया इंटरव्यू द क्विबलर में कब छपेगा, क्योंकि उसके डैडी अगले अंक में क्रम्पल हॉर्न्स स्नोर कैक्स के हॉल में नज़र आने पर एक लंबा लेख छापने वाले थे और ज़ाहिर है वो बहुत महत्वपूर्ण लेख है, शायद इसलिए हैरी का इंटरव्यू इससे अगले अंक में छपेगा, लूना ने कहा। वोल्डेमॉर्ट की वापसी वाली रात के बारे में बताना हैरी के लिए आसान नहीं था। रीटा ने उससे हर छोटी छोटी बात पूछी थी। हैरी ने भी उसके हर सवाल का जवाब दिया था, क्योंकि वो जानता था कि ये दुनिया की सच्चाई बताने का बड़ा मौका है। वो सोच रहा था कि इस लेख पर लोगों की प्रतिक्रिया कैसी होगी। उसे लग रहा था कि इससे बहुत से लोगों को यकीन हो जाएगा कि वो पूरी तरह पागल है, इसलिए भी क्योंकि उसका लेख क्रम्पल हॉर्न स्नोर कैक्स के बारे में छपी बकवास के साथ छपेगा। लेकिन बेलाट्रिक्स लैंस्ट्रेंज और अन्य प्राणभक्षियों के भागने के कारण हैरी के मन में कुछ करने की प्रबल इच्छा थी, भले ही इसकी कोशिश कामयाब हो या ना हो। देखते हैं तुम्हारा इंटरव्यू छपने के बाद अम्ब्रिज क्या सोचती है, डीन ने सोमवार की रात को डिनर पर कहा। सीमस डीन की दूसरी तरफ़ बैठकर अपनी प्लेट में ढेर सारा चिकन और हैम पाई डाल रहा था, लेकिन हैरी जानता था कि वो ध्यान से सुन रहा था। सही किया हैरी, सामने बैठे नेविल ने कहा। उसका चेहरा थोड़ा पीला था, लेकिन उसकी धीमी आवाज़ में आगे कहा, यह बहुत मुश्किल रहा होगा उसके बारे में बात करना, है ना? हैरी बुदबुदाया। हाँ, लेकिन लोगों को पता चलना चाहिए कि वोल्डेमॉर्ट क्या कर सकता है, है ना? सही है, नेविल ने सिर हिलाते हुए कहा। और उसके प्राणभक्षी भी, लोगों को पता होना चाहिए। नेविल ने अपना वाक्य अधूरा छोड़ दिया और अपने भुने आलू की तरफ़ ध्यान देने लगा। सीमस ने ऊपर देखा, लेकिन हैरी से नज़रें मिलते ही तत्काल अपनी प्लेट की तरफ़ देखने लगा। कुछ समय बाद डीन, सीमस और नेविल हॉल की तरफ़ चले गए। हैरी और हरमाइनी टेबल पर रॉन का इंतज़ार कर रहे थे, जो क्विडिच प्रैक्टिस के कारण अब तक डिनर करने नहीं आया था। चो चैंग अपनी सहेली मैरिटा के साथ हॉल में आई। हैरी के पेट में उथल पुथल होने लगी, लेकिन चो ने गरुड़ द्वार की टेबल की तरफ़ नज़र उठाकर भी नहीं देखा और उसकी तरफ़ पीठ कर कर बैठ गई। ओह, मैं तो ये पूछना भूल ही गई थी, हरमाइनी ने उत्साह से चीलघात की टेबल की तरफ़ देखते हुए कहा। चो के साथ तुम्हारी डेटिंग कैसी रही? तुम इतनी जल्दी कैसे लौट आए हो? आ, देखो, ये हैरी ने एक डिश अपनी तरफ़ खींचकर उसमें से परोसते हुए कहा।
ये बहुत बुरा फ्लॉप शो साबित हुई। फिर उसने बता दिया कि मैडम पडीफुट की टी शॉप में क्या हुआ था। फिर उसने कुछ मिनट बाद अपनी बात पूरी की। जब उसकी प्लेट में रखी डिश का आखिरी टुकड़ा गायब हो गया, वो उछली और बोली, मैं तुमसे बाद में मिलती हूँ, हैरी, और भाग गई। हैरी ने अपनी चम्मच नीचे रखकर हरमाइनी की तरफ़ देखा। मेरा मतलब है, उसने ऐसा क्यों किया? आखिर हुआ क्या था? हरमाइनी ने आह भरते हुए चो के सिर के पिछले हिस्से पर नज़र डाली। ओ हैरी, उसने दुख से कहा, देखो मुझे अफसोस है, लेकिन तुम बहुत फूहड़ हो। मैं फूहड़? हैरी ने गुस्से से कहा, एक मिनट पहले हम लोग बहुत अच्छी बातें कर रहे थे, लेकिन अगले ही मिनट वो मुझे बताने लगी कि रोजर डेविस ने उसके सामने डेटिंग का प्रस्ताव रखा और वो किस तरह उस मूर्खतापूर्ण टी शॉप में सेड्रिक के साथ चूमा चाटी करती थी। उसके बारे में मुझे कैसा महसूस होना चाहिए था? देखो, हरमाइनी ने ऐसे अंदाज में कहा जैसे कोई अति भावुक बच्चे को यह सिखा रहा हो कि एक और एक दो होते हैं। तुम्हें उसे ये नहीं बताना चाहिए था कि तुम अपनी डेटिंग छोड़कर मुझसे मिलना चाहते थे। लेकिन लेकिन हैरी ने कहा, लेकिन तुम्ही ने तो कहा था कि बारह बजे मिलना और उसे भी साथ लाना। मैं उसे बताए बिना ये काम कैसे करता? हरमाइनी ने अब भी उसे धैर्य भरे अंदाज में कहा, तुम्हें उसे दूसरी तारीख बतानी चाहिए थी। तुम्हें कहना चाहिए था कि इससे तुम्हें चिढ़ हो रही है। लेकिन मैंने तुम्हें थ्री ब्रूमस्टिक्स में मिलने का वादा करवा लिया था। तुम्हें कहना चाहिए था कि तुम मुझसे नहीं मिलना चाहते हो और पूरे दिन उसके साथ ही रहना चाहते हो। तुम्हें कहना चाहिए था कि अगर वो तुम्हारे साथ आएगी तो तुम मुझसे जल्दी से छुटकारा पालोगे। और ये भी अच्छा रहता अगर तुम कह देते कि मैं कितनी बदसूरत हूँ। हरमाइनी ने बाद में भी जोड़ दिया। लेकिन तुम बदसूरत नहीं हो, हैरी ने चकराते हुए कहा। हरमाइनी हंस पड़ी। हैरी, तुम तो रॉन से भी गए गुजरे हो। नहीं नहीं, तुम नहीं हो, उसने आह भरी। जब चिड़चिड़ा दिख रहा रॉन हॉल में छप छप करता हुआ और कीचड़ उड़ाता हुआ आया। देखो, जब तुमने चो को बताया कि तुम मुझसे मिलने आ रहे हो तो वो विचलित हो गई। इसलिए उसने तुम्हें जलाने की कोशिश की। वो पता लगाना चाहती थी कि तुम उसे कितना पसंद करते हो। तो वो ये चाहती थी, हैरी ने कहा, जब रॉन उसके सामने वाली बेंच पर बैठ गया और आसपास की सभी डिशें अपनी तरफ़ खींचने लगा। उसने मुझसे सीधा पूछ लिया होता कि क्या मैं उसे तुमसे ज़्यादा पसंद करता हूँ? क्या वो ये ज़्यादा आसान नहीं होता? हरमाइनी ने कहा, लड़कियाँ अक्सर सीधा सवाल नहीं पूछती। उसे पूछना चाहिए, हैरी ने ज़ोर से कहा। फिर मैं उसे बता सकता था कि मैं उसका दीवाना हूँ। फिर उसे सेड्रिक की मौत के बारे में आँसू बहाने की ज़रूरत महसूस नहीं होती।
मैं ये नहीं कह रही हूँ कि उसने जो किया वो समझदारी भरा था, हरमाइनी ने कहा। जब जिनी भी उनके पास आ गई, वो भी रॉन की तरह ही कीचड़ में लथपथ और असंतुष्ट थी। मैं तो बस तुम्हें यह बताने की कोशिश कर रही हूँ कि वो उस वक्त कैसा महसूस कर रही थी। अपने आलू को काटते हुए रॉन ने हरमाइनी से कहा, तुम्हें तो एक पुस्तक लिखनी चाहिए और लड़कियों के पागलपन भरे कामों का अनुवाद करना चाहिए, ताकि लड़के उन्हें समझ सकें। हाँ, हैरी ने उत्साह से कहा और चीलघात की टेबल की तरफ़ देखने लगा, जो अभी अभी खड़ी हुई थी। वो उसकी तरफ़ देखे बिना ही बड़े हॉल से बाहर चली गई। थोड़ा निराश महसूस करते हुए उसने रॉन और जिनी की तरफ़ देखा तो क्विडिच प्रैक्टिस कैसी रही? बुरे सपने की तरह थी, रॉन ने चिड़चिड़ी आवाज़ में कहा। ओह, छोड़ो भी, हरमाइनी ने जिनी की तरफ़ देखते हुए कहा। मुझे यकीन है कि ये इतनी बुरी नहीं रही होगी, ये इतनी ही बुरी थी, जिनी ने कहा। ये भयंकर थी, एंजेलिना तो बाद में रुआसी हो गई थी। रॉन और जिनी डिनर के बाद नहाने चले गए। हैरी और हरमाइनी गरुड़ द्वार के व्यस्त हॉल में लौटकर अपने होमवर्क के पहाड़ से मुकाबला करने लगे। हैरी आधे घंटे तक खगोल विज्ञान के नए सितारे के चार्ट से जूझता रहा, तभी फ्रेड और जॉर्ज आ गए। फ्रेड ने चारों तरफ़ देखते हुए कहा, रॉन और जिनी यहाँ नहीं है। जब हैरी ने अपना सिर हिलाया तो उसने कुर्सी खींचते हुए कहा अच्छा है, हमने उनकी प्रैक्टिस देखी है, उनकी हार तय है, हमारे बिना उनका बड़ा बुरा हाल है। छोड़ो भी, जिनी बुरी नहीं है, जॉर्ज ने न्यायपूर्ण ढंग से कहा और फ्रेड की बगल में बैठ गया। दरअसल मुझे नहीं मालूम कि वो इतना अच्छा कैसे खेल लेती है, जबकि हमने उसे कभी अपने साथ नहीं खिलाया। हरमाइनी ने पुरातन लिपियों की पुस्तकों के मोटे ढेर के पीछे से कहा, वो छह साल की उम्र से बगीचे के झाड़ू घर में से तुम्हारी झाड़ुएँ बारी बारी से चुराकर छिपकर प्रैक्टिस करती थी। ओह, जॉर्ज ने थोड़ा प्रभावित होते हुए दिखते हुए कहा। अच्छा तो इससे बात समझ में आती है। क्या रॉन ने भी एक गोल बचाया? हरमाइनी ने मैजिकल हायरोग्लिफ्स एंड लोगोग्राम्स के ऊपर से झांकते हुए पूछा। फ्रेड ने अपनी आँखें गोल गोल घुमाते हुए कहा, देखो, अगर उसे कोई ना देखे तो वो गोल बचा सकता है। इसलिए शनिवार के मैच में जब भी तूफ़ान उसके करीब आए, हमें दर्शकों से कहना होगा कि वे अपनी पीठ घुमाकर आपस में बातें करने लगे। वो दोबारा उठकर खड़ा हो गया और बेचैनी से खिड़की के पास जाकर अंधेरे मैदान को घूरने लगा। तुम जानते हो, क्विडिच इकलौती चीज़ है जिसकी वजह से यह जगह रुकने लायक थी। हरमाइनी ने उसकी तरफ़ सख्ती से देखा। तुम्हारी परीक्षाएँ आ रही हैं।
हमने तुम्हें पहले भी बताया था, हमें एन ई डब्ल्यू टी की परवाह नहीं है, फ्रेड ने कहा। गोतामार टॉफियाँ अब तैयार हो चुकी हैं। हमने पता लगा लिया है कि उन फोड़ों से मुक्ति कैसे पाई जाती है। मर्टलेप काढ़े की दो बूंदों में से वे गायब हो जाते हैं। यह विचार हमने ली से लिया था। जॉर्ज ने जमकर जमाई ली और रात के बादलों भरे आसमान की तरफ़ असंतोष से देखा। मैं ये मैच नहीं देखना चाहता। अगर जकारियस स्मिथ ने हमें हरा दिया तो मैं आत्महत्या कर लूँगा, फ्रेड ने दृढ़ता से कहा। इससे अच्छा यह रहेगा कि तुम उसे मार डालो। हरमाइनी एक बार फिर पुरातन लिपियों के अनुवाद पर झुक चुकी थी। उसने बेध्यानी से कहा, क्विडिच के साथ यही दिक्कत है। इससे हाउसों के बीच अनावश्यक दुर्भावना और तनाव पैदा होता है। उसने अपनी स्पेलमैन सिलेबरी बुक खोजने के लिए ऊपर देखा। तब जाकर उसे नज़र आया कि फ्रेड, जॉर्ज और हैरी उसकी तरफ़ हिकारत तथा अविश्वास के मिले जुले भाव से घूर रहे थे। हाँ, इससे ऐसा ही लगता है, उसने अधीरता से कहा। इसे सिर्फ़ खेल ही क्यों नहीं मानते हो? हैरी ने अपना सिर हिलाते हुए कहा। हरमाइनी, तुम भावनाओं को समझने और पढ़ाई करने में अच्छी हो, लेकिन तुम क्विडिच के बारे में जरा भी नहीं समझती हो। हो सकता है, हरमाइनी ने अनुवाद के काम में लगते हुए बुझे हुए स्वर में कहा। लेकिन कम से कम मेरी खुशी रॉन के गोल बचाने की योग्यता पर निर्भर नहीं करती। हालाँकि हैरी हरमाइनी के सामने ये बात स्वीकार करने के बजाय खगोल विज्ञान की मीनार से कूदना पसंद करता, लेकिन अगले शनिवार का मैच देखने के बाद वो भी यही चाहता था कि उसे क्विडिच की परवाह नहीं होती। मैच के बारे में जो सबसे अच्छी बात कही जा सकती थी वो ये थी कि वो जल्दी ही खत्म हो गया। गरुड़ द्वार के दर्शकों को सिर्फ़ 22 मिनट का कष्ट झेलना पड़ा। ये कहना कठिन था कि सबसे बुरी चीज़ क्या थी। हैरी को लगा कि ये तय करना मुश्किल था। इसके लिए कई चीज़ों में कड़ा मुकाबला था। रॉन का चौदहवां असफल बचाव, स्लोपर का पहलवान के बजाय एंजेलिना के चेहरे पर बल्ला मारना और जकारिया स्मिथ के तूफ़ान लेकर आने पर कर्क का चीख कर अपने झाड़ू पर पीछे की तरफ़ गिर पड़ना। यह चमत्कार था कि गरुड़द्वार सिर्फ़ दस पॉइंट से हारा था। जिनी मेहनत कश हाउस के खोजी समरबी की नाक के नीचे से सुनहरी गेंद पकड़ने में कामयाब हो गई थी, जिससे अंतिम स्कोर 240-230 हो गया था। अच्छा पकड़ा, हैरी ने हॉल में जिनी से कहा, जहाँ का माहौल ऐसा था जैसे वहाँ बहुत दुखद अंत्येष्टि हो रही हो। उसने कंधे उचकाते हुए कहा, मेरी किस्मत अच्छी थी, सुनहरी गेंद ज़्यादा तेज नहीं थी और समरबी को सर्दी थी। उसे छींक आ गई और उसकी आँखें बिल्कुल गलत मौके पर बंद हो गई। वैसे भी जब तुम टीम में आ जाओगे, जिनी मुझ पर आजीवन प्रतिबंध लगा है। जब तक अमृत स्कूल में है, प्रतिबंध तब तक है, जिनी ने उसे सुधारते हुए कहा। दोनों में फ़र्क है। वैसे भी जब तुम लौट आओगे तो मैं धावक बनने की कोशिश करूँगी। एंजेलिना और एलिसिया दोनों ही अगले साल स्कूल से जा रही हैं। वैसे भी मुझे सुनहरी गेंद पकड़ने के बजाय गोल करना ज़्यादा अच्छा लगता है। हैरी ने मुड़कर रॉन को देखा, जो एक कोने में कंधे झुकाकर बैठा था और अपने घुटनों को घूर रहा था। उसके हाथ में बटर बियर की बोतल थी। एंजेलिना उसे अब भी इस्तीफा नहीं देने दे रही है, जिनी ने कहा, जैसे उसने हैरी के मन की बात समझ ली हो। वो कहती है कि उसमें प्रतिभा है। हैरी को यह सुनकर अच्छा लगा कि एंजेलिना रॉन पर इतना भरोसा कर रही थी, लेकिन साथ ही वो ये भी सोच रहा था कि उसे रॉन पर तरस खाकर टीम छोड़ने की इजाज़त दे देनी चाहिए। रॉन जब पिच से लौटा था, तब नाग शक्ति वाले बड़े उत्साह से बिजली हमारा राजा है गा रहे थे। अब नाग शक्ति वाले क्विडिच कप जीतने की स्थिति में आ चुके थे। फ्रेड और जॉर्ज वहाँ आ गए। मुझमें इतनी हिम्मत नहीं है कि मैं उसे तसल्ली दूँ। फ्रेड ने रॉन की झुकी हुई आकृति देखकर कहा, वैसे जब उसने चौदहवां गोल छोड़ा था, उसने अपने हाथ इस तरह लहराए जैसे वो पवन चक्की चला रहा हो। अच्छा मैं इसे पार्टियों के लिए बचा कर रखता हूँ, है ना? इसके बाद जल्दी ही रॉन खुद को घसीटकर अपने पलंग पर ले आया। रॉन की भावनाओं का सम्मान करते हुए हैरी ने कमरे में जाने से पहले कुछ देर तक इंतज़ार किया, ताकि अगर वो चाहे तो सोने का नाटक कर सके। यही हुआ भी। जब हैरी कमरे में घुसा तो रॉन थोड़ी ज़्यादा ज़ोर से खर्राटे ले रहा था, जो विश्वसनीय नहीं लग रहे थे। हैरी पलंग पर पहुँच गया और मैच के बारे में सोचने लगा। बाहर से खड़े होकर मैच देखना बहुत कुंठाजनक था। वो जीनी के प्रदर्शन से बहुत प्रभावित था, लेकिन वो जानता था कि अगर वो होता तो सुनहरी गेंद थोड़ी ज़्यादा जल्दी पकड़ लेता। मैच में एक ऐसा पल आया था जब सुनहरी गेंद कर्क के टखने के पास फड़फड़ा रही थी। अगर जिनी देर नहीं करती तो वो गरुड़द्वार को जीत दिला सकती थी। अम्ब्रिज हैरी और हरमाइनी से कुछ लाइन नीचे बैठी थी। एक दो बार उसने मुड़कर हैरी की तरफ़ देखा। मेंढकी जैसा उसका चेहरा थोड़ा चौड़ा मुँह खिंचा हुआ था और वे बड़ी खुशी से मुस्कुरा रही थी। उस दृश्य की याद से हैरी को गुस्सा आ गया। बहरहाल उसे याद आया कि उसे सोने से पहले अपने दिमाग से सभी भाव खाली करने हैं, जैसा स्नैप हर गुप्त विद्या की क्लास में आखिर में उससे कह रहे थे। उसने एक दो पल कोशिश की, लेकिन अम्ब्रिज की यादों के बाद स्नैप का विचार तो और भी भयानक था। अब भावनाएँ खाली करने के बजाय हैरी ये सोचने लगा कि वो इन दोनों से कितनी बुरी तरह नफरत करता है।
धीरे धीरे रॉन के खर्राटे बंद हो गए और सांस लेने की धीमी गहरी आवाज़ आने लगी। हैरी को नींद आने में समय लगा। उसका शरीर थका हुआ था, लेकिन उसके दिमाग को शांत होने में काफ़ी समय लग गया। उसने सपने में देखा कि नेविल और प्रोफेसर स्प्राउट आवश्यकता कक्ष में नाच रहे थे, जब प्रोफेसर मैकगोनेगल बैगपाइप बजा रही थी। उसने उन्हें कुछ देर तक खुशी से देखा, फिर जाकर डीए के दूसरे सदस्यों को बुलाने का फैसला किया। लेकिन जब वो कमरे में लौटा तो उसके सामने पगले बारनाबास की दीवारदरी नहीं थी, बल्कि पत्थर की एक दीवार पर मशाल चल रही थी। उसने अपना सिर धीरे से बाईं तरफ़ हिलाया। वहाँ पर बिना खिड़की के गलियारे के आखिरी सिरे पर एक काला दरवाज़ा था। वो उसकी तरफ़ रोमांच में बढ़ने लगा। उसे यह अजीब एहसास हो रहा था कि आखिर इस बार वो कामयाब हो जाएगा और उसे खोलने का कोई तरीका खोज लेगा। वो उससे कुछ फुट दूर था। रोमांच की उत्तेजना के साथ उसने देखा कि दाईं तरफ़ नीली रोशनी की एक चमकदार पट्टी थी। दरवाज़ा खुला था। उसने उसे चौड़ा कर खोलने के लिए अपना हाथ बढ़ाया और तभी रॉन ने जोरदार खर्राटा लिया, जिससे हैरी की नींद खुल गई। उसका दायां हाथ अंधेरे में उसके सामने फैला हुआ था। उस दरवाजे को खोलने के लिए जो सैकड़ों मील दूर था, निराशा और अपराध बोध के मिले जुले एहसास से उसने अपना हाथ नीचे कर लिया। वो जानता था कि उसे दरवाज़ा नहीं दिखना चाहिए था, लेकिन साथ ही ये जानने के लिए उतावला था कि इसके पीछे क्या है। उसे रॉन पर गुस्सा आने लगा। काश वो एक मिनट बाद खर्राटा लेता। सोमवार की सुबह जिस समय वे लोग नाश्ता करने के लिए बड़े हॉल में घुसे, उसी समय उल्लू डाक लेकर आए। सिर्फ़ हरमाइनी को ही दैनिक जादूगर का इंतज़ार नहीं था। लगभग सभी विद्यार्थी फरार प्राणभक्षियों के बारे में ज़्यादा जानकारी पाने के लिए उत्सुक थे। हालाँकि कई लोगों के अनुसार वे नज़र आए थे, लेकिन वे अब तक पकड़ में नहीं आए थे। हरमाइनी ने उल्लू को एक नट देकर उत्सुकता से अखबार खोला। हैरी ऑरेंज जूस पीने लगा। उसे पूरे साल में सिर्फ़ एक चिट्ठी मिलती थी। इसलिए जब एक उल्लू उसके सामने आकर धम्म से बैठा तो उसे लगा कि वो गलत जगह पर आ गया होगा। तुम्हें किसके पास जाना है? हैरी ने उल्लू से पूछा और अपने ऑरेंज जूस को उसकी चोंच के नीचे से आलस से हटाया। फिर उसने आगे झुककर देखा कि लिफाफे पर किसका नाम लिखा है। उस पर लिखा है, Harrypotter, बड़ा हॉल, हॉगवर्ट्स स्कूल। त्योरियाँ चढ़ाते हुए उसने उल्लू से लिफाफा लेने के लिए हाथ बढ़ाया, लेकिन इससे पहले कि वो ऐसा कर पाता, तीन चार पाँच और उल्लू पंख फड़फड़ाते हुए उसके पास नीचे उतर आए।
बाद में आने वाले उल्लू अच्छी जगह बैठने के लिए पहले वाले उल्लू से संघर्ष करने लगे। इस संघर्ष में एक उल्लू का पैर बटर की कटोरी में पहुँच गया और दूसरे ने नमकदानी लुढ़का दी। सभी अपनी चिट्ठी हैरी को सबसे पहले देने की कोशिश कर रहे थे। क्या हो रहा है? रॉन ने हैरानी से पूछा। जब गरुड़ द्वार की टेबल पर बैठे सभी विद्यार्थी देखने के लिए आगे झुक गए, इसी बीच सात और उल्लू भी चीखते हुए तथा पंख फड़फड़ाते हुए पहले वाले उल्लुओं के पास उतर चुके थे। हरमाइनी ने अपने हाथ पंखों के बीच डालकर एक लंबा पैकेट निकाला और बोली, मैं जानती हूँ कि इसका क्या मतलब है। इसे सबसे पहले खोलो। हैरी ने भूरे पैकेट को खोला। उसमें से द क्विबलर पत्रिका का मार्च का अंक निकला। इसके कवर पर उसका चेहरा मुस्कुरा रहा था। तस्वीर के आर पार बड़े बड़े लाल अक्षरों में ये शब्द लिखे थे। Harrypotter का सनसनीखेज खुलासा। तुम जानते हो कौन के बारे में सच्चाई और जिस रात को मैंने उसे लौटते देखा। ये अच्छा है है ना? लूना ने कहा, जो गरुड़ द्वार की टेबल के पास आ गई थी और इस समय फ्रेड और रॉन के बीच सिकुड़कर बेंच पर बैठ गई थी। पत्रिका कल ही प्रकाशित हुई है। मैंने डैड से कहा था कि वे तुम्हें एक मुफ़्त प्रति भिजवा दें। मैं उम्मीद करती हूँ। उसने वहाँ जमा उल्लुओं की तरफ़ हाथ लहराया, जो अब भी हैरी के सामने टेबल पर खड़े थे, कि ये पाठकों की चिट्ठियाँ होंगी। यही मुझे भी लगा था, हरमाइनी ने उत्साह से कहा। हैरी, अगर तुम बुरा ना मानो तो क्या हम ज़रूर ज़रूर, हैरी ने थोड़ा चकराते हुए कहा। रॉन और हरमाइनी लिफाफा खोलने लगे। ये एक आदमी की चिट्ठी है जो सोचता है कि तुम्हारा दिमाग चल गया है, रॉन ने अपनी चिट्ठी की तरफ़ देखते हुए कहा। ओ अच्छा। ये महिला सुझाव देती है कि तुम्हें सेंट मंगोज में बिजली के झटके दिए जाने चाहिए, हरमाइनी ने निराश दिखते हुए कहा और दूसरी चिट्ठी को गुड़ी मुड़ी किया। आ, ये ठीक दिखती है, हैरी ने धीरे से कहा और पैसली में रहने वाली एक जादूगरनी की एक लंबी चिट्ठी पर नज़र डाली। सुनो, वो कहती है कि उसे मुझ पर यकीन है। ये दुविधा में है, फ्रेड ने कहा, जो उत्साह से चिट्ठी खोलने में शामिल हो गया था। ये वाला जादूगर कहता है कि तुम पागल नहीं लगते हो, लेकिन वो दरअसल ये यकीन नहीं करना चाहता है कि तुम जानते हो कौन वापस लौट आया है, इसलिए वो नहीं जानता कि अब क्या सोचे। ओह, चर्मपत्र की कितनी बर्बादी है। ये एक जादूगर की है जिसे तुम्हारी बात पर यकीन हो गया है, हैरी, हरमाइनी ने रोमांच से कहा। तुम्हारे इंटरव्यू को पढ़ने के बाद मैं इस नतीजे पर पहुँचने के लिए विवश हुआ हूँ कि दैनिक जादूगर ने तुम्हारे साथ बहुत अन्यायपूर्ण व्यवहार किया है। हालाँकि मैं ये नहीं सोचना चाहता कि तुम जानते हो कौन लौट आया है, लेकिन मुझे मजबूरन ये मानना पड़ रहा है कि तुम सच बोल रहे हो। ओह, ये बहुत अच्छा है।
आ, ये जादूगरनी सोचती है कि तुम पागल कुत्ते की तरह बेवजह भौंक रहे हो, रॉन ने कहा और चिट्ठी ऊपर उछाल दी। लेकिन ये औरत कहती है कि तुमने उसका हृदय परिवर्तन कर दिया है और अब वो तुम्हें असली हीरो मानने लगी है। उसने अपनी तस्वीर भी भेजी है। वाह! ये क्या हो रहा है? एक लड़की जैसी बनावटी मीठी आवाज़ आई। हैरी ने ऊपर देखा, उसके हाथ लिफाफों से भरे थे। प्रोफेसर अम्ब्रिज फ्रेड और लूना के पीछे खड़ी थी। उनकी मेंढकी जैसी बाहर निकली हुई आँखें उल्लुओं और हैरी के सामने टेबल पर फैली चिट्ठियों को देख रही थी। कई विद्यार्थी दिलचस्पी से उन्हें देख रहे थे। उन्होंने धीरे से पूछा, मिस्टर पॉटर, इतनी सारी चिट्ठियाँ क्यों आई हैं? क्या अब यह भी गुनाह हो गया? फ्रेड ने ज़ोर से कहा। चिट्ठियाँ आना। सावधान, मिस्टर विजली, वरना मैं तुम्हें सजा दे दूँगी, अम्ब्रिज ने कहा। हाँ तो मिस्टर पॉटर, हैरी झिझका, लेकिन उसे समझ में नहीं आया कि वो अपने इस कारनामे को कैसे छिपा सकता है। निश्चित रूप से कुछ समय बाद द क्विबलर की प्रति अम्ब्रिज के पास पहुँच जाएगी। हैरी ने कहा, लोगों ने मुझे चिट्ठियाँ लिखी हैं क्योंकि पिछले पिछले जून में हुई घटना के बारे में एक इंटरव्यू दिया था। किस कारण से ये कहते समय उसने स्टाफ टेबल की तरफ़ देखा। हैरी को यह अजीब एहसास हुआ कि एक पल पहले तक डम्बलडोर उसकी तरफ़ देख रहे थे, लेकिन जैसे ही उसने हेडमास्टर की तरफ़ देखा तो प्रोफेसर फ्लिटविक के साथ चर्चा में जुट गए। इंटरव्यू? अम्ब्रिज ने दोहराया। उसकी आवाज़ सामान्य से ज़्यादा पतली और ऊँची हो गई थी। तुम्हारा क्या मतलब है? आ, मेरा मतलब है कि एक रिपोर्टर ने मुझसे सवाल पूछे थे और मैंने जवाब दिए थे, हैरी ने कहा। ये देखिए। और उसने द क्विबलर पत्रिका उनके सामने फेंक दी। वे उसके कवर को घूरने लगी। उनका पीला चेहरा बदसूरत बैंगनी हो गया। तुमने ये काम कब किया? उन्होंने पूछा और अपनी आवाज़ को थोड़ा कांपता हुआ महसूस किया। हैरी ने कहा पिछले हॉग्समीड वीकेंड में। उन्होंने हैरी की तरफ़ देखा। वे आग बबूला हो रही थी और पत्रिका उनकी गांठदार उंगलियों में काँप रही थी। मिस्टर पॉटर, अब तुम्हारी हॉग्समीड यात्राएँ बंद, उन्होंने फुसफुसाकर कहा। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? तुमने ये कैसे? उन्होंने एक गहरी सांस ली। मैंने बार बार तुम्हें यह सिखाने की कोशिश की है कि तुम्हें झूठ नहीं बोलना है। ज़ाहिर है संदेश अब भी गहराई तक नहीं जा पाया है। गरुड़ द्वार के पचास पॉइंट कम और एक हफ़्ते की सजा। वे दूर चली गई। द क्विबलर उनके सीने से चिपकी हुई थी और कई विद्यार्थियों की आँखें उन पर जमी हुई थी।
थोड़ी देर बाद ही पूरे स्कूल में बड़े बड़े नोटिस लग चुके थे। सिर्फ़ हाउसों के नोटिस बोर्ड पर ही नहीं, बल्कि गलियारों और क्लासरूम्स में भी। हॉगवर्ट्स की सर्वोच्च प्रशासक के आदेश से जिस विद्यार्थी के पास द क्विबलर नाम की पत्रिका पाई जाएगी, उसे स्कूल से निकाल दिया जाएगा। ये शैक्षणिक कानून क्रमांक 27 के अनुपालन में है। हस्ताक्षर, डोलोरेस जेन अम्ब्रिज, सर्वोच्च प्रशासक। जब भी हरमाइनी इस नोटिस को देखती थी तो न जाने क्यों वो बहुत खुश दिखने की कोशिश करती थी। हैरी ने पूछा, तुम इतनी खुश क्यों हो रही हो? ओ हैरी, क्या तुम्हें समझ में नहीं आ रहा है? हरमाइनी ने कहा, अगर वे ये सुनिश्चित करवाना चाहती हैं कि इस स्कूल का हर विद्यार्थी तुम्हारा इंटरव्यू पढ़ ले तो उस पर प्रतिबंध लगाने से अच्छा तरीका और कोई नहीं था। हरमाइनी की ये बात बिल्कुल सही थी। हालाँकि हैरी को स्कूल में कहीं भी द क्विबलर नहीं दिखी, लेकिन शाम तक हर जगह विद्यार्थी उसके इंटरव्यू की बातें एक दूसरे को सुना रहे थे। क्लासों के बाहर लाइन में, लंच के दौरान और क्लासों के पीछे कुर्सियों पर सभी इसके बारे में फुसफुसा रहे थे। हरमाइनी ने उसे बताया कि जब वो पुरातन लिपियों की क्लास से पहले लड़कियों के टॉयलेट में गई थी तो वहाँ भी इस बारे में बातें चल रही थी। हरमाइनी की आँखें चमकने लगी जब उसने हैरी से कहा, फिर उन्होंने मुझे देख लिया, सबको पता है कि मैं तुम्हारी दोस्त हूँ, इसलिए उन्होंने मुझ पर सवालों की बमबारी कर दी। और हैरी, मैं सोचती हूँ कि उन्हें तुम पर यकीन है। मैं सचमुच ऐसा ही सोचती हूँ, मुझे लगता है आखिरकार अब लोग तुम्हारी बात मान गए हैं। इस दौरान प्रोफेसर अम्ब्रिज पूरे स्कूल में घूम रही थी और विद्यार्थियों को पकड़कर पुस्तकों और जेबों की तलाशी ले रही थी। हैरी जानता था कि वे द क्विबलर पत्रिका खोज रही थी, लेकिन विद्यार्थी उनसे कई कदम आगे थे। हैरी के इंटरव्यू वाले पन्ने पर विद्यार्थियों ने जादू कर दिया था ताकि वे किसी दूसरे व्यक्ति के पाठ्यपुस्तक के पन्नों जैसे दिखे और सिर्फ़ उनके पढ़ते समय ही असली रूप में आए या फिर वे जादुई रूप से खाली दिखते थे, जब तक कि वे खुद दोबारा पढ़ना ना चाहें। जल्दी ही ये लगने लगा कि स्कूल का हर विद्यार्थी इसे पढ़ चुका था। ज़ाहिर है, शैक्षणिक कानून क्रमांक 26 के तहत टीचर्स पर इंटरव्यू का ज़िक्र करने से प्रतिबंध लगा दिया गया था, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने अपनी भावनाएँ व्यक्त करने के तरीके खोज लिए थे। प्रोफेसर स्प्राउट ने गरुड़ द्वार को 20 पॉइंट दे दिए, जब हैरी ने उन्हें पानी का जग दिया। मुस्कुराते हुए प्रोफेसर फ्लिटविक ने सम्मोहन के अंत में उसे शकर के चीखने वाले चूहों का बक्सा दिया और कहकर जल्दी चले गए। प्रोफेसर ट्रिलोनी ज्योतिष की क्लास में सुबकने लगी और उन्होंने हैरान विद्यार्थियों तथा बहुत ही नाराज़ अम्ब्रिज के सामने यह घोषणा की कि हैरी जल्दी नहीं मरेगा, बल्कि उसकी उम्र बहुत लंबी होगी। वो जादू मंत्री बनेगा और उसके बारह बच्चे होंगे।
लेकिन हैरी को सबसे ज़्यादा खुशी इस बात से हुई कि जब वो अगले दिन रूपांतरण की क्लास में जा रहा था तो चो उसके पास आ गई। इससे पहले कि वो जान पाता कि क्या हुआ था, चो ने उसका हाथ पकड़ लिया और उसके कान में धीरे से कहा, मुझे सचमुच सचमुच अफसोस है। वो इंटरव्यू देना बहुत बहादुरी का काम था। उसे पढ़कर मैं रोने लगी थी। उसे यह सुनकर बहुत अफसोस हुआ कि चो ने इस बात पर भी आँसू बहाए थे, लेकिन वो बहुत खुश था कि उनमें दोबारा बातचीत होने लगी थी। उसकी खुशी और भी बढ़ गई जब चो जल्दी से उसका गाल चूम कर तेज़ी से निकल गई। जैसे ही वो रूपांतरण के क्लासरूम से बाहर पहुँचा, एक और अच्छी घटना हुई। सीमस लाइन से बाहर निकलकर उसके सामने आ गया। वो हैरी के बाएँ घुटने की तरफ़ देखते हुए बुदबुदाया। मैं तो बस ये कहना चाहता था। मुझे तुम्हारी बात पर यकीन है। मैंने वो पत्रिका अपनी मम्मी को भिजवा दी है। मेलफॉय, क्रैब और गॉयल की प्रतिक्रिया से हैरी की खुशी चरम सीमा पर थी। वे लोग दोपहर में लाइब्रेरी में अपने सिर सटाए बैठे थे। उनके साथ एक घटिया दिखने वाला लड़का भी था, जिसके बारे में हरमाइनी ने फुसफुसाकर बताया कि उसका नाम थियोडोर नॉट था। उन्होंने हैरी की तरफ़ मुड़कर देखा। हैरी शेल्फ पर आंशिक ओझलीकरण पुस्तक खोज रहा था। गॉयल ने अपनी उंगलियाँ खतरनाक तरीके से चटकाईं और मेल्फॉय ने क्रैब से निश्चित रूप से फुसफुसाकर कोई बुरी बात कही। हैरी जानता था कि वे लोग ऐसा क्यों कर रहे थे। उसने उन सभी के पिताओं के नाम प्राणभक्षियों के रूप में लिए थे। लाइब्रेरी से बाहर निकलते समय हरमाइनी चहकते हुए बोली, और सबसे अच्छी बात यह है कि वे तुम्हारी बात नहीं काट सकते, क्योंकि इसके लिए उन्हें यह स्वीकार करना पड़ेगा कि उन्होंने लेख पढ़ा है। इससे भी अच्छी बात लूना ने डिनर के दौरान बताई। उसने कहा कि द क्विबलर का ये अंक जितनी तेज़ी से बिका है, उतना कोई भी अंक नहीं बिका था। डैडी उसे दोबारा छाप रहे हैं, उसने हैरी से कहा और उसकी आँखें रोमांच से बाहर निकल रही थी। उन्हें यकीन नहीं हो रहा है। वे कहते हैं कि लोग बार क्रम्पल हॉर्न्स स्नोर कैक्स के बजाय इसमें ज़्यादा दिलचस्पी ले रहे हैं। उस रात को हैरी गरुड़ द्वार के हॉल का हीरो बन गया। फ्रेड और जॉर्ज ने द क्विबलर के सामने वाले कवर पर बृहदीकरण सम्मोहन करके उसे दीवार पर लटका दिया, ताकि हैरी का विशाल सिर हॉल में देखता रहे और बीच बीच में तेज आवाज़ में कहता रहे, मंत्रालय वाले मूर्ख हैं और अम्ब्रिज गोबर खाओ। हरमाइनी को यह बहुत मज़ेदार नहीं लगा। उसने कहा कि इससे उसकी एकाग्रता भंग हो रही थी। वो चिढ़कर जल्दी ही सोने चली गई। हैरी को भी एक दो घंटे बाद ये मानना पड़ा कि ये पोस्टर उतना मज़ेदार नहीं रह गया था, क्योंकि अब बोलने वाला सम्मोहन कमज़ोर पड़ने लगा था, जिससे ये अक्सर ज़्यादा ऊँची आवाज़ में सिर्फ़ गोबर और अमृत जैसे शब्द बोलने लगा था।
तथा बीच के शब्द गायब हो गए थे। दरअसल इससे उसका सिर दुखने लगा था और उसका निशान दोबारा टीस मारने लगा। उसे बहुत से विद्यार्थी घेरे हुए थे और उससे इंटरव्यू की कई बातें दोहराने का आग्रह कर रहे थे। उन लोगों के मुँह से निराशाजनक आहें निकली जब उसने ये ऐलान किया कि वो भी जल्दी सोने जाना चाहता है।